इस tutorial में हम Class 9 के Chapter 8 की example 6 सॉल्व करेंगे, which says A B C D is a parallelogram. तो ये ए बी सी डी हमें एक पैरेललोग्राम दी गई है, यानी कि ए बी साइड जो है वो डी सी सी डी के पैरेलल है, बी सी साइड जो है वो ए डी के पैरेलल है, और साथ में ये इसके कॉन्ग्रुएंट और ये इसके कॉन्ग्रुएंट, यानी कि इसकी लेंथ इसके बराबर और इसकी लेंथ इसके बराबर, ये हमें ऑलरेडी गिवन है। In which P and Q are mid points of opposite sides A B and C D. तो P इसका मिड पॉइंट है, तो यानी कि ये जो साइड है ये इसके बराबर है, राइट, ये दोनों आपस में बराबर हो गए, और ये जो साइड है ये इसके बराबर है, ठीक है, ये आपस में हमें बराबर गिवन है, क्योंकि P इसका मिड पॉइंट, Q इसका मिड पॉइंट, तो ये आपस में बराबर, ये आपस में बराबर, तो ये कॉन्ग्रुएंसी हमें ऑलरेडी गिवन है। If A Q intersects D P, तो हमने A और Q को ज्वाइन कर दिया, D और P को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। Intersects D P at S, तो ये S पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं, and B Q intersect C P at R, तो सी पी और बी क्यू ये भी आपस में हमने ज्वाइन कर दिया और वो आपस में इंटरसेक्ट करते हैं आर पॉइंट पे। Show that A P C Q is a parallelogram, A P C Q इसको पैरेललोग्राम प्रूव करना है। D P B Q is a parallelogram, D P B Q parallelogram prove करनी है, और फिर पी एस क्यू आर, ये जो बीच वाला पोर्शन बना पी आर क्यू एस और पी एस क्यू आर, तो ये भी हमें पैरेललोग्राम प्रूव करनी है। It's very very simple, बहुत आसान है, मैं अभी आपको समझाता हूँ। इसके सोल्यूशन लेते हैं। ए पी सी क्यू, देखो ए पी सी क्यू, इसको अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लूँ ए पी सी क्यू, तो ये Quadrilateral है क्योंकि इसकी चार साइड्स हैं, ठीक है। सो इन ए पी सी क्यू, अब देखो इसमें ये साइड और ये साइड तो पैरेलल है, ये तो पहले ही पता है, ठीक है। A P is parallel to C Q, क्यों पैरेलल है? क्योंकि ए पी जो है वो ए बी का पार्ट है, क्यू सी जो है वो डी सी का पार्ट है, और ए बी और ये सी डी, ए बी और सी डी आपस में पहले ही पैरेलल हैं, तो उनके पार्ट्स भी पैरेलल होंगे। तो यहाँ आप लिख सकते हैं because A B is parallel to C D, right. अब ये साइड इसके पैरेलल हो गई, अगर इसी साइड को मैं इसके बराबर प्रूफ कर दूं तो एक Quadrilateral की one pair of opposite sides अगर पैरेलल और इक्वल हो तो वो क्या होती है, पैरेललोग्राम, ठीक है। अब हमें ए पी को क्यू सी के बराबर प्रूव करना है, तो वो हम कर सकते हैं। देखो अब ए बी जो है, अगर मैं लेंथ की टर्म में लूँ तो ए बी किसके बराबर है, सी डी के, राइट। ए बी और सी डी आपस में कॉन्ग्रुएंट है, यानी कि उनकी लेंथ भी बराबर है।
तो इसका मतलब हाफ ऑफ ए बी वो क्या हो जाएगी, हाफ ऑफ सी डी, है ना। ए बी अगर सी डी के बराबर है तो उसका हाफ भी उसके हाफ के बराबर होगा, ठीक है। अब हाफ ऑफ ए बी है क्या, A P, right. This implies A P, क्योंकि पी इसका मिड पॉइंट है, है ना। पी अगर इसका मिड पॉइंट है तो ए पी क्या हो गया, ए पी हो गया हाफ ऑफ ए बी। तो हाफ ऑफ ए बी को मैं ए पी लिख सकता हूँ इज इक्वल टू, अब दूसरी तरफ क्यू जो है वो सी डी का मिड पॉइंट है, है ना, तो इसका मतलब सी क्यू जो है वो सी डी का हाफ हो गया, तो हाफ ऑफ सी डी को मैं लिख सकता हूँ सी क्यू, ठीक है। अब ए पी और सी क्यू आपस में पैरेलल भी हैं, इसको हम वन बोल देते हैं, ठीक है। और ए पी और सी क्यू आपस में बराबर भी हैं, इसको हम बोल देते हैं टू, राइट। तो ये दोनों आपस में बराबर भी हो गए। Now from one and two, from one and two A P C Q is a parallelogram. तो ये हम ऑलरेडी एक थ्योरम में प्रूव कर चुके हैं कि किसी भी एक Quadrilateral में अगर कोई एक ऑपोजिट पेयर बराबर और पैरेलल हो तो वो क्या होती है, पैरेललोग्राम। तो उसी रिजल्ट को यूज करके हम बोल सकते हैं कि A P C Q is a parallelogram. इसका अगर प्रूफ देखना हो आपको, इसका अगर प्रूफ देखना हो तो उसका लिंक मैंने टॉप राइट कॉर्नर में दिया है, आप उसको देख सकते हो, ठीक है। एक पार्ट तो प्रूव हो गया। अब सिमिलरली अगर मैं ये लूँ D P B Q, D P B Q, right, तो ये साइड इसके पैरेलल है, क्यों, पी बी ए बी का पार्ट है, डी क्यू सी डी का पार्ट है, तो पैरेलल तो पहले ही गिवन है। और पी बी जो है, पी बी वो ए बी का हाफ और डी क्यू जो है वो सी डी का हाफ, तो ये दोनों भी आपस में बराबर हो गए। तो हम सीधा ही लिख सकते हैं इसमें similarly D P B Q is a parallelogram. तो इस पार्ट को दोबारा प्रूव करने की जरूरत नहीं है, आप इसको डायरेक्ट ही लिख सकते हो क्योंकि ये पार्ट बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही प्रूव होता है जैसे पहला पार्ट हुआ था, ठीक है। अब थर्ड पार्ट की बात करते हैं, एस पी आर क्यू, ठीक है। So in S P R Q, अब इसमें देखते हैं हमारे पास क्या है। अब जब हमने ये डी पी बी क्यू को पैरेललोग्राम प्रूव किया तो इसका मतलब इसकी ये साइड इसके पैरेलल भी हो गई, राइट। अब ये साइड अगर इसके पैरेलल हो गई डी पी और क्यू बी, तो इसका मतलब ये पार्ट इसके पैरेलल हो गया। तो यहाँ से क्या आ गया मेरे पास कि S P is parallel to R Q, just proved, just proved यहाँ से, ठीक है, कि ये पैरेललोग्राम है तो उसकी ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होंगी, तो ये पैरेलल हो गई। ऑल्सो।
हमने ए पी सी क्यू इसको भी पैरेललोग्राम प्रूफ किया था, तो इसका मतलब ये साइड इसके पैरेलल होगी, तो ए क्यू, ए क्यू ये साइड हो गई, तो यानी कि ये side P C, P C यानी कि ये साइड हो गई, इसके पैरेलल हो गई, तो ये साइड अगर इसके पैरेलल हो गई तो इसका मतलब इसका ये पार्ट इसके इस पार्ट के पैरेलल भी होगा। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, S Q is parallel to P R, right, ये भी जस्ट प्रूव्ड। तो अब एस पी आर क्यू में ये साइड इसके पैरेलल और ये साइड इसके पैरेलल, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये क्या होगी, पैरेललोग्राम। यही पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी होती है कि कोई एक Quadrilateral जिसके दोनों ऑपोजिट पेयर्स आपस में पैरेलल हों वो क्या होती है, parallelogram. So this implies S P R Q is a parallelogram, hence proved. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.